तो भाई सब देखो Hulk, जिसको अपन लास्ट अगर प्रॉपरली देखे तो वो मूवी था Thor का रैग्नारोक, जिसमें देखो मस्त रेज था Hulk का, मगर उसके बाद देखो ऐसा हो गया Marvel Cinematic Universe में Hulk की देखो धज्जियां उड़ा दी। और फ्यूचर उसका हो सकता अच्छा खासा, क्योंकि Hulk का जो वॉर मूवी है इसके बाद का she Hulk का वो बोल रहे आ सकता और उसका बेटा दिख गया। मगर जो बीच में हुआ Infinity War और end game में भाई देखो ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी थी। और देखो इसके बारे में अपने को रिसेंटली मालूम पड़ा कि इसका एक अल्टरनेटिव एंडिंग थी, असल में प्रॉपरली प्लान करे हुए थे, उससे देखो और दुख हो रहा। तो वो एंडिंग क्या थी उसके बारे में बात करेंगे, सुनो। Infinity War में देखो अपने को लगा मतलब Thor का जो रैग्नारोक था उसके बाद ऐसा लगा कि देखो भाई Infinity War में तो धज्जियाँ उड़ा सकता। और अपने को जो एक, एक टीजर आया था जिसमें देखो पूरा Avengers भाग के आ रही थी Wakanda में जो था वो, उसमें अपने को पीछे दिख रहा था Hulk. मगर भाई साहब देखो मूवी में जाके देखे तो भाई कुछ है ही नहीं। तो इसका जो प्रॉपर एंडिंग थी, जो अल्टरनेटिव एंडिंग थी वो निकल के आई, वो सुनो क्या थी। देखो जो Wakanda में जो फाइट था वो देखो वो जो hulk buster का जो फाइट था, मतलब जहाँ तक वो hulk buster पहन के था वो सब तो प्लान था। मगर उसके बाद जब अपना जो Thanos आने वाला था Wakanda में, उसमें देखो वो सीन में अपना Hulk वो hulk buster को पूरा फाड़ के बाहर निकलने वाला था। मतलब ये सीन सच्ची में था और इसका प्रूफ भी है। मार्क रफेलो भाई साहब रिसेंटली बोले कि देखो वो ये मतलब ये पर्टिकुलर सीन जो hulk buster में से Hulk निकल के आता, bruce banner मतलब चेंज होता, ये सीन देखो वो लोग एक साल में चार बार शूट करे। मगर देखो वो मतलब ऐसा बोल रहे कि देखो जो सीन है वो प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं हुआ, इसीलिए उसको स्क्रिप्ट में नहीं डाले। मगर नहीं, ऐसा कुछ है ही नहीं। अगर देखो अगर इतना सीजीआई भी इस्तेमाल कर रहे तो वो सीन भी हो जाता था, मगर नहीं, प्लान करके ही उसको नहीं लेके आए। मतलब भाई देखो सच्ची में अच्छा नहीं दिखा ये सुन के, क्योंकि देखो अगर वो सीन आ जाता था Infinity War में तो मस्त मजा आ जाती थी, क्योंकि hulk buster में से अगर फट के मतलब उसको पूरा तोड़ के अगर Hulk बाहर निकलता था तो मज़ा आ जाती थी। उसके बाद देखो end game में भी कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि जब फर्स्ट सीन देखे Hulk का तो देखो वो smart Hulk बन गया था, छोटे बच्चों का ऑटोग्राफ दे रहा था ग्रीन बोल के, तो देखो कुछ मज़ा आया नहीं। उसके बाद she Hulk आया, she Hulk में भी देखो Hulk अब ये smart Hulk बन गया, मतलब अपने को रेज वाला Hulk होना वो शायद से अपन अपने को अब ये जो दिखाया ना she Hulk के एंडिंग में उसके बेटे को ले लेके आया, तो देखो वो कॉमिक्स के हिसाब से है वर्ल्ड वॉर Hulk होने वाला है। मगर Infinity War में देखो ये नाइंसाफ़ी करे सच्ची में, क्योंकि ये सीन अगर था और इसको एग्जीक्यूट करते थे तो मज़ा आ जाती थी। मगर ऐसा बोल रहे कि देखो अगर वो दिखाते थे तो मतलब जो एंडिंग थी Infinity War की वो ज़रा सैड एंडिंग करने वाले थे, इसीलिए देखो उसको लेके आके कुछ फ़ायदा नहीं होता था बोले। और देखो end game में मतलब ये जो smart Hulk है उसको इंट्रोड्यूस करने वाले थे, तो इसीलिए नए लाए बोल रहे, मतलब ठीक है फिर भी देख लो सुन लो, ये थी एक अल्टरनेट एंडिंग Infinity War में जो हो सकती थी जो नहीं हुई। ओके, तो क्या ही बोल सकते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.